हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bose study में। मैं हूं आकाश आप सभी के साथ। साथियों, आज हम करने वाले हैं राजपूत काल के प्रश्न। इससे पहले कल हम इसके बारे में पढ़ चुके हैं, तो उम्मीद करता हूं साथियों कि मैं आप लोग कल टेस्ट की तैयारी कर कर आए होंगे और अच्छे से पढ़ कर आए होंगे। दोस्तों, जिन्होंने मेरी पिछली क्लासें नहीं देखी हैं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा इस क्लास में, आप वहां से भी जाके मेरी क्लासें देख सकती हैं। तो साथियों, एक बार क्लास को शेयर कर दो जिससे आपके साथी भी इस टेस्ट को लगा सकें, और साथ ही साथ क्लास को सब्सक्राइब कर दो जिन्होंने नहीं किया है, और क्लास को लाइक कर दो। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन के साथ, और यह रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन। आप बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शासक पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध है? बताइए कौन सा शासक पृथ्वीराज चौहान के नाम से प्रसिद्ध है? पृथ्वीराज प्रथम, पृथ्वीराज द्वितीय, पृथ्वीराज तृतीय या इनमें से कोई नहीं? तो पृथ्वीराज चौहान के नाम से पृथ्वीराज तृतीय प्रसिद्ध है। कौन है? पृथ्वीराज तृतीय प्रसिद्ध हैं, जो अजमेर के शासक थे। ग्यारह सौ सतहत्तर से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक यह रहे थे। इन्हें पृथ्वीराज के चौहान के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, हमीर महाकाव्य में चौहानों को क्या बताया गया है? हमीर महाकाव्य में चौहानों को क्या बताया गया है? तो साथियों क्या बताया गया? चंद्रवंशी, ब्राह्मण, यदुवंशी या सूर्यवंशी? तो इन्हें बताया गया सूर्यवंशी। क्या बताया गया? हमीर महाकाव्य में इन्हें सूर्यवंशी, चौहानों को सूर्यवंशी बताया गया है। हमीर महाकाव्य और पृथ्वीराज विजय के अनुसार वे चार अग्निकुलों में से एक थे। यानी कि मैंने आपको बताया था कि चार जो राजपूत शासक थे या राजपूत वंश थे वो अग्निकुंड से निकले थे। तो उसमें से एक वंश कौन सा था? चौहान वंश था उसमें से एक वंश। क्वेश्चन नंबर थ्री, आला उदल किस वंश से संबंधित थे? परमार वंश, चौहान वंश, चंदेल वंश या सोलंकी वंश? आला उदल किस वंश से संबंधित थे? तो आला उदल साथियों आपको जो थे वो थे चंदेल वंश से। किससे थे? चंदेल वंश से। आला उदल चंदेल वंश से संबंधित थे। ये चंदेल शासक परमार्दी देव के सेनानायक थे। इन्होंने ग्यारह सौ बयासी में पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ युद्ध लड़ा और इस युद्ध में यह क्या हुए? यह मारे गए थे। क्वेश्चन नंबर फोर, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन हैं? कलहड़, बिलहड़, जगनिक या चंद्रबरदाई? तो कौन होंगे पृथ्वीराज रासो के लेखक? तो चंद्रबरदाई होंगे। किसने रचना की? चंद्रबरदाई ने। तो पृथ्वीराज रासो की रचना चंद्रबरदाई ने की थी और यह पृथ्वीराज तृतीय के कौन थे? दरबारी कवि थे। क्वेश्चन नंबर फाइव, राजा भोज किस वंश के शासक थे? राजा भोज किस वंश के शासक थे? तो परमार वंश के शासक थे। राजा भोज परमार वंश के शासक थे। इस वंश की प्रारंभिक राजधानी उज्जैन थी तथा बाद में राजधानी क्या बना दी गई इनने? धारा को राजधानी बनाया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, गजनी के सोमनाथ मंदिर के आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? जब गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था तो उस समय वहां पर किसका शासन था? भीमदेव प्रथम का, भीमदेव द्वितीय का, परमार्दी देव का या गोविंद का?
किसका शासन था? तो साथियों शासन था भीमदेव प्रथम का उस समय शासन था। गजनी के सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण के समय गुजरात का शासक भीमदेव प्रथम का था और यह चालुक्य वंश का कौन था? गुजरात का शासक था। जो चालुक्य वंश नहीं था गुजरात का, उसके शासक थे ये। गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब किया था? 1020 में, 1024 में, 1025 में या 1027 में? बताइए। गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण कब किया था? तो 1025 ईस्वी में इन्होंने आक्रमण किया। गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण 1025 ईस्वी में किया था। यह गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित है और इस मंदिर की स्थापना चंद्रदेव सोमराज ने की थी। क्वेश्चन नंबर एट, सोलंकी वंश चालुक्य वंश का संस्थापक कौन था? उपेंद्र राज, चंद्रदेव, मूलराज प्रथम या भीम प्रथम? तो कौन था? तो मूलराज प्रथम थे। कौन थे? मूलराज। सोलंकी वंश के जो संस्थापक थे वह मूलराज प्रथम थे। सोलंकी वंश की स्थापना मूलराज प्रथम ने की थी, जो चालुक्य वंश था कहाँ का? गुजरात का। क्वेश्चन नंबर नाइन, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ अठहत्तर या ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे या ग्यारह सौ चौरानवे? पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ इक्यानवे में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी और मोहम्मद गौरी को पृथ्वीराज चौहान ने बुरी तरह पराजित किया था। क्वेश्चन नंबर टेन, कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? चौहान शासक, चंदेल शासक, प्रतिहार शासक या परमार शासक? बताइए किसने करवाया था? कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? बताइए। फिर से बोल रहा हूँ, कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो प्रतिहार शासकों ने करवाया था। कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण चंदेल शासक, सॉरी सॉरी चंदेल शासक है, ये सी नहीं होगा, ये होगा आपका चंदेल शासक। किसने करवाया था? चंदेल शासकों ने। तो कंदरिया महादेव के मंदिर का निर्माण चंदेल शासक धम धंगदेव ने नौ सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया था। कब करवाया था? नौ सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया था। इसका आंसर सी नहीं बी होगा, ठीक है, क्या होगा? बी होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, सोमदेव किसके राजकवि थे? पृथ्वीराज प्रथम के, पृथ्वीराज द्वितीय के, पृथ्वीराज तृतीय या विग्रहराज चतुर्थ के?
बताइए किसके थे? तो साथियों किसके थे? विग्रहराज चतुर्थ के। और इन्हें किस नाम से जाना जाता था? तो साथियों इन्हें बीसल देव के नाम से भी जाना जाता था। तो सोमदेव विग्रहराज चतुर्थ के कवि थे और इन्हें हम बीसल देव के नाम से भी जानते थे। किन्हें? विग्रहराज चतुर्थ को। इन्होंने ललित विग्रहराज नाम नाटक लिखा था। किसने? सोमदेव ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हरिकेल नामक संस्कृत नाटक की रचना किसने की? पृथ्वीराज प्रथम ने, द्वितीय ने, तृतीय ने या विग्रहराज चतुर्थ ने? किसने की थी हरिकेल नामक संस्कृत की रचना? तो साथियों किसने की थी? यह विग्रहराज चतुर्थ ने या बीसलदेव ने की थी। किसने की थी? इन्होंने की थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जयचंद किस वंश का शासक था? गहड़वाल, चौहान, परमार या चंदेल? जयचंद किस वंश का शासक था? तो गहड़वाल वंश का शासक था। जयचंद गहड़वाल वंश का शासक था। पृथ्वीराज चौहान ने जयचंद की पुत्री संयुक्ता का अपहरण कर उससे प्रेम विवाह किया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चंदेल वंश की राजधानी क्या थी? कन्नौज, वाराणसी, खजुराहो या अहिछत्र? क्या राजधानी थी इनकी? तो साथियों इनकी राजधानी क्या थी? खजुराहो। चंदेल वंश की राजधानी खजुराहो थी। राजा धंग ने राजधानी को कालिंजर से खजुराहो में स्थानांतरित कर दिया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, रणथंभौर के जैन मंदिर का शिखर किस शासक ने बनवाया था? भीम प्रथम, भीम द्वितीय, पृथ्वीराज द्वितीय या पृथ्वीराज तृतीय? बताइए, रणथंभौर के जैन मंदिर का शिखर किस शासक ने बनवाया था? तो किसने बनवाया था? पृथ्वीराज तृतीय ने। रणथंभौर के जैन मंदिर का शिखर चौहान वंश के शासक पृथ्वीराज तृतीय ने या पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण किस वंश ने करवाया था? मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण किस वंश ने करवाया था? तो किसने करवाया था? सोलंकी वंश ने। मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण सोलंकी वंश के शासक जय सिंह सिद्धराज ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद जो शुरू में एक विद्यालय था का निर्माण किसने करवाया था? विग्रह चतुर्थ ने, पृथ्वीराज प्रथम, द्वितीय या तृतीय? तो साथियों किसने करवाया था? यह भी विग्रहराज चतुर्थ या बीसलदेव ने करवाया था। अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद जो शुरू में एक विद्यालय था का निर्माण चौहान वंश के शासक विग्रहराज चतुर्थ ने करवाया था। जो अढ़ाई दिन का झोपड़ा अजमेर में है, जिसे कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम दिया जाता है, तो उसकी स्थापना पहले किसने कराई थी विद्यालय के रूप में? तो वो बीसलदेव ने करवाई थी। क्वेश्चन नंबर एटीन, दिलवाड़ा के प्रसिद्ध जैन मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? भीम प्रथम ने, विमल ने, चंद्रदेव ने या राजा धंगदेव ने? तो साथियों इसका जो निर्माण करवाया था वो विमल ने करवाया था। दिलवाड़ा के प्रसिद्ध जैन मंदिर का निर्माण भीम प्रथम के सामंत विमल ने आबू पर्वत पर करवाया था। और यह किस वंश से था? तो साथियों यह सोलंकी वंश से था, जो चालुक्य था गुजरात के।
चौहान वंश का संस्थापक कौन था? जिससे पृथ्वीराज बिलोंग करते थे, उसका संस्थापक कौन था? चंद्रदेव, वासुदेव, उपेंद्र राज या मूलराज? तो साथियों कौन थे? वासुदेव ने इसकी स्थापना की थी। तो चौहान वंश के संस्थापक जो थे वो वासुदेव थे। और लास्ट क्वेश्चन आपका जो है वो है ट्वेंटीवा कि गोविंद चंद्र किस वंश के सबसे शक्तिशाली शासक रहे? बताइए, गोविंद चंद्र किस वंश के शक्तिशाली शासक रहे थे? चौहान वंश, चंदेल वंश, गहड़वाल वंश या परमार वंश? बताइए किस वंश के सबसे तो साथी कौन थे? यह थे गहड़वाल वंश से। किससे थे? तो यह थे गहड़वाल वंश से। तो गोविंद चंद्र गहड़वाल वंश के सबसे शक्तिशाली शासक थे। इसका मंत्री लक्ष्मीधर शास्त्रों का प्रकांड पंडित था। कौन था? जो लक्ष्मीधर था वो इनके शास्त्रों का कौन था? प्रकांड पंडित था। तो दोस्तों यहाँ हमारी क्लास होती है समाप्त। अब हम मिलते हैं आपके साथ नई क्लास में। दोस्तों क्लास को एक बार शेयर कर दीजिए अपने साथियों के साथ, क्लास को सब्सक्राइब कर दो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, और क्लास को लाइक कर दो।